पूरे देश की आस्थक केंद्र आयोध्या में भगवान राम के मंदिर के निर्मान के लिए समर्थन निधी अभियान की शुरुआत हो गई है खर मास के अंत के साथ शुरु हुए इस अभियान के तहट शुरुआत देश के प्रथम नागरिक राश्टपती रामनात कोविन से हुई जिन्होंने पांच लाख सौ रुपए की समर्पड निधी थी उसके अलावा कई सियासी हस्तियों और कारोबारियों ने भी खुले हाथ से दान किया देखिये रामन्दर इर्मान की दिशा में महादान की वो फैरिस्त जो धर्मावलंबियों को प्रेरत करेगी बढ़ेगी भारत की शान, राम का नाम शुब काम शुरू हुआ चंदा अभियान, राष्ट पती ने दिया योगदान मंदर निर्मान के लिए सबने हाथ खोल दिये करोणो लाखों का दान, उमड़ पड़े आस्थावान हिंदू पंचांग के अनुसार खर्मास में शुब और मांगलिक कार्यों पर लगी रोख हट चुकी है और अब महा कल्यान का समय शुरू हो चुका है इसलिए योध्या में बनने वाले बहुप्रतिक्षुत राम मंदर के लिए भी चंदा अभ्यान चुरू कर दिया गया जिसमें धर्मा और लंबी तो बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं इन ही धर्मा लंबियों में शामल देश के राशपती रामनात कोविन भी अपनी तरफ से मंदर निर्मान के लिए सहयोग राशी भीट की श्री राम जन्भूमी तीर्थ शेत्र के कोशा धेक्ष स्वामी गिरी देव महराज और वीशपी के अध्ष आलोक कुमार समें तमाम बड़े नेताओं ने जब राशपती से मुलाकात की तो उन्हें चंदे की राशी भी मिली राशपती कोविन ने पाँच लाख सौ रुपए चंदे में दिये इसके बाद देश व्यापी चंदा कारिकरम शुरू हो गया जिसमें अभी बारा करोन परिवारों से चंदा लिया जाएगा ये चंदा कारिकरम अगले तेड़ महीने तक चलेगा पहले दिन चंदा कारिकरम के तहए थी देश के पहले नाकरिक के रूप में राशपती से मुलाकाती गई थी और चंदे की राशी स्विकार की गई लेकिन इसे दिन को शुब मानते हुए देश के अलग-अलग हिस्सों में भी कई हस्तियों ने समर पढ़निधी के रूप में राशी दी जिन में उमा भारती और मद्रदेश किसियम शिवराज सिंग चोहान का भी नाम शामिल है इन दोनों ने ही एक एक लाख रुपए के चिक सहियोग राशी के तोर पर मंदिर निर्मान के लिए लेकिन इससे भी एहम है एक ऐसे भक्त का चंदा जुसने मंदिर निर्मान की राहा आसान कर दी अभियान की शुरुवात में बड़ा चंदा गुजरात से मिला एहमदाबात के हीरा व्यापारी ने खुले हाथ चंदा दिया गोविंद भाई धोलकिया ने ग्यारह करोन रुपई की राशी दी इसके लावा कुछ व्यापारियों ने पांच से एक करोन की राशी दी यानि अब भगवान राम के मंदिर निर्मान के लिए समर्पनदान का सलसिला शुरू हो गया है आस्थावान लोग खुले हाथ से दान देने के लिए आगे आ रहे हैं और इसमें आम के साथ खास लोग भी शामिल हो रहे हैं ब्यूरो रेपोर्ट टीवी नाइन भारत वर्ष